जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों 22 जून को शुक्रदेव मिथुन राशि से यात्रा समाप्त करके दोपहर दो बजकर अठारह मिनट पर पुनर्वसु नक्षत्र के चौथे चरण में गोचर करते हुए कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे और इस राशि में ये 17 जुलाई की सुबह नौ बजकर तेईस मिनट तक रहेंगे। उसके बाद ये सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। वृषभ और तुला राशि के स्वामी शुक्र कन्या राशि में नीच के होते हैं और मीन राशि में उच्च के। कुंडली में शुक्र ग्रह के मजबूत होने पर वैवाहिक जीवन में सुख बना रहता है और सभी तरह के ऐशो आराम, भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है। वहीं कुंडली में शुक्र ग्रह कमजोर होने पर वैवाहिक जीवन में कई तरह की परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। शुक्र ग्रह भरणी, पूर्वा फाल्गुनी और पूर्वाषाढ़ा जैसे नक्षत्रों के स्वामी ग्रह हैं। बुध और शनि शुक्र ग्रह के मित्र, जबकि सूर्य और चंद्रमा इनके शत्रु माने गए हैं। शुक्र ग्रह को एक राशि से दूसरी राशि में जाने के लिए करीब तेईस दिनों का समय लगता है। इनके राशि परिवर्तन का वृश्चिक राशि के जातकों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आइए इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों, शुक्र का गोचर आपकी राशि के भाग्य भाव में होने वाला है, जिसकी वजह से आप धर्म और आध्यात्म में रुचि लेंगे। तीर्थ यात्रा का योग भी बनेगा। सामाजिक ट्रस्ट और मंदिरों में दान पुण्य आप करेंगे। ये समय आपके लिए दान पुण्य, पूजा, जप तप और मंत्र सिद्धि में ज़्यादा व्यतीत होगा। विदेशी कंपनियों में सर्विस या नागरिकता के लिए किया गया प्रयास आपके लिए सफल होगा। ये समय आपके लिए आत्मनिरीक्षण का होगा। आप में जो कमियां हैं आप उन्हें ढूंढकर उन्हें सुधारने की कोशिश करेंगे, अपने व्यक्तित्व में सुधार लाने की कोशिश करेंगे। किसी नए काम की शुरुआत के लिए बेहद अच्छा समय रहेगा, क्योंकि शुक्र आपके भाग्य भाव में है तो यहाँ भाग्य का पूरी तरह से साथ आपको मिलेगा। व्यवसाय में नए और सकारात्मक बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। कई काम आपके ऐसे होंगे जो आपको ऊंचाइयों तक लेकर जाएंगे। कारोबारियों को बड़ा लाभ होगा। नौकरी कर रहे लोगों को भी करियर में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। लेकिन स्वास्थ्य के लिहाज से आपको त्वचा में संक्रमण देखने को मिल सकता है, तो यहाँ स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सावधान रहें। अपनी कुंडली में शुक्र ग्रह को मजबूत बनाने के लिए खटाई का सेवन ना करें और माता लक्ष्मी की आप उपासना करें। और जो भी आप भोजन ग्रहण करते हैं उसमें से कुछ हिस्सा गाय या कुत्ते को ज़रूर खिलाएं। इसके अलावा चमकदार सफ़ेद या गुलाबी रंगों का आप इस्तेमाल करें, ये आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।